लग कड़ बहू बहुत सास से जीत तो सकती नहीं थी वहीं से चली जाती है लेकिन हाँ भूलने की आदत उसकी अब भी रहती है सुनो नहाने जा रहा हूँ आफिस के लिए देर हो रही है तो ज़रा ये शर्ट प्रेस कर देना और हाँ प्लीज और कोई शर्ट धुली नहीं है तो थोड़ा ध्यान से करना ठीक है पता है हर बात पर सिखाया मत कीजिए इस घर में शादी करके तो ऐसा लग रहा है कि सामान अज्ञान की क्लास ही चलती रहती है हर बक्त परिशान करके रख दिया है पती नहाने जाता है और बीवी लग जाती है पती की शर्ट प्रेस करने कि तभी बाहर से आवाज आती है अब इसकी आवाज सासुमा को सुनाई नहीं देगी लेकिन मैं और ये कमरे में हलकी से बात कर ले तो क्या आरे घूसी चिली आती है में पेले बाबा को ये रोटी देती हूँ अब क्या था रिखे जाती है बाबा को देने लेकिन पीछे चोड़ जाती है पती की शर्ट के उपड के ऊपर प्रेस भी घरमा गरब अरे बाबा रोटी तो ले लो बस ये बता दो कि मेरी किसमत कब जगेगी सुसुराल में हाला टेबल टेनिस के बॉल की तरह हो गया है कभी कोई इधर फेगता है तो कभी कोई उधर फेगता है कोई इधर मार कर उधर फेग देता है समझ में ही नहीं आ रहा कि ये भूलने की आदब कैसे ठीक होगी कोई उपाय हो तो बता दो ना बाबा बाबा घर के अंदर देखते हैं तो एक घंटे बाद टीवी पर गजनी फिल्म शुरू होने वाली होती है यादे ना गजनी फिल्म जिसमें आमेर खान को भूलने की बिमारी होती है और वो हर बाद को लिख कर याद रखता है और बैटी हम बाबा है हर किसी सवाल और जीवन में दुख परेशानी का निजात है हमारे पास तुम्हें के काम करो एक गंटे बाद टेलेविज्ट के सामने बैठ जाना और जो फिल्म देख रही हो न देख लेना तुम्हें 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 सारे सवालों के जवाब जाएंगे अला एक दिन आंजान निकालो खाना सलादीने की दक्सिना भी अनि बाबा जीवन से ये वाली समस्यां खत्म हो जाए तो समझे मेरे घर से आपका लंच पैक शुरू वो भी बिल्कुल फ्री में तब ही अंदर से पती के जोर-जोर से चीखने की आवाज आती है अरे क्या मजाग बना रखा है तुमने ये क्या है पूरी शर्ट जला दी तंग आ गया हूं मैं तुम्हारी भूलने के आदत से बगवान ये मेरा गधा जैसा बेटा सारा दिर जितनी कमाई नहीं करता उतरा तो ये लड़की नुकसान करवा देती है बाबा लग रहा है कि कोई कांट हो गया अंडर मुझ से आच्छा मैं ना एक गंटे बाद बैट जाओंगे फिल्म देखने विदा लीजी अब तो आप जैसे ही वो घर के अंदर जाती है सामने पती खड़ा हुता है फटी शर्ट पैंकर माफ कर यह बाबा आ गये थे तक्षिरा के लिए अब कर्म और ठर्म का लेखा जोखा भी तो सम्मालना है ना जीवन में तो भी तो चली गे थी उन्हें रोटी दिन है बसी खुशी बात है बाबा ने कहा है कि एक गंटे बाद टीवी देखना और टीवी देखते ही मेरी ये तो मैं ऐसी ही जाओंगा ताकि लोगों को भी पता चले कि कैसी भुलकड बीवी के साथ निवा रहा हूं मैं शुकर मानों कि छोड़ा रही है तुमको पती की ये बात तो अब रिंकी के दन बदन में लग जाती है वो सोच लेती है कि अब किसी भी हालत में वो अपनी ये भ खटी शर्ट पहन को चला जाता है और एक गंटे बाद बहु कमरे में सू रही होती है कि सास आ जाती है अरे भुला करणे तुझे तो फरक नहीं पड़ता लेकिन हम लोग परिशान हो चुके हैं जा तेरा बाबा बोल रहा था ना एक गंटे बाद टीवी देखना तो जा द बड़ा सही आइडिया है इससे मुझे याद रहेगा कि क्या करना है और क्या नहीं अब तो मैं भी सब सीख लिया करूंगी वो टीवी बन करके किचन में जाती है कि सास की आवाज आती है अरा तेरे बुवा सास आ रही है खाना बना लेना उसके लिए भी जी माजी अचा था ना उसकी दो रोटी बुवा सास के लिए बना देना आता पड़ा पड़ा खराब ही हो रहा है तो फटाफट रोटी बनाती है लेकिन तब ही उससे ध्यान आता है कि बुवा सास की रोटी तो पूराने आटे से बनाने थी वो पूराना आटा लेकर रोटी बनाकर उस पर पैंसिल लिख देती है पुराने आटी की रोटी बुवाजी के लिए अरे क्या बन रहा है खाने में भावी आपकी बहु की क्या हाल है भूलने की बिमारी कम हुई या ऐसी ही तबाही मचा रखी है अरे क्या पताए अब आज किसी बाबा से उपाए पता किया है देखू सबाब भावी याप ही हो जो संभाल रही हो ऐसी बहु हम लोगों से तो पता नहीं हो पाता या नहीं तब ही वहां बहु आ जाती है हाँ तब ही तो मैं इनकी बहु हूँ आपकी नहीं वैसे मैंने तोड़ निकाल लिया है अब क्या था बुवा सास जैसे ही खाना खाने बैठती है कि सास बोल पड़ती है बहु याद तो होगा नहीं जो बोला था याद करो बुवा के लिए कौन से रोटी बनानी है कहा था ना मैंने जी सब याद है सब तिछ ये लिजी लेकिन जैसे ही बुवा सास की रोटी उनकी प्लेट में आती है वो सोर सोर से चिलाने लगती है अच्छा तो ये टोटका बताया है तेरे बाबा ने जो कुछ भूलो लिखलो क्यूं? बहु को लगता है कि बुवा सास तारिफ कर रही है अब क्या करें? याद रखने के लिए कुछ नुकुछ तो करना होगा न वरना रोज रोज ताने बोलियां खाखा कर तो मैं परिशान हो गई थी तो क्या कहा तेरे सास दे? बासी आटे की रोटी बुवा सास के लिए बबा अरे कैसी बात कर रही हो ना नदरानी? मैं साइ क्यूं बोलूगी? जैसे आपको कैसे पता चला? क्योंकि तेरी भुलकड बहु ने ये लिखा है बहु सब के सामने वो रोटी रख देती है जिसमें लिखा होता है बुवा सास की रोटी बासी आटे की